टीवी शो अनुपमा में आपने अब तक देखा कि वनराज ने मालती देवी को धमकी दी कि वो उसके परिवार को नुकसान पहुंचाने की कोशिश ना करे वरना हो उसके साथ भी कुछ गलत कर देगा। दूसरी तरफ अनुपमा मालती देवी को छोटी अनु को भड़काते हुए देख लेगी। आज के एपिसोड में आप देखेंगे कि अनुपमा कहेगी कि जब एक माँ जवाब मांगती है तो भगवान को भी नीचे आना पड़ता है। इस पर मालती देवी कहती है कि जमीन की मिट्टी आसमान से जवाब मांगेगी तो अनुपमा कहेगी कि मालती देवी आसमान नहीं बल्कि आसमान का वो तारा है जो कब का टूटकर गिर गया। अनुपमा कहती है कि उसे पता है कि उसने मालती देवी के साथ गलत किया है और इसके लिए उसने हजार बार पैरों पर गिरकर माफी भी मांगी है। अनुपमा कहती है कि उसे थप्पड़ मारना उनका अधिकार था, नफरत करना उनकी मर्जी, लेकिन बदला लेना वो भी स्वीकार था क्योंकि वो उनके और अनुपमा के बीच में था। लेकिन वो अनुपमा के बच्चों को बीच में लेकर आ गई जो कि गलत है और अब वो अपनी हद पार करेगी। मालती देवी कहेगी कि वो क्या कर लेगी, कौन है वो? तो इस पर अनुपमा कहेगी कि वो एक माँ है और जब एक माँ अपने बच्चे को बचाने के लिए निकलती है तो उसके आसपास किसी के निकलने की हिम्मत नहीं होती है। वो कहती है कि समर और डिम्पी तक बात आई थी तो उसने सहन कर लिया, लेकिन छोटी के मन पर जो वो घाव देने वाली थी उसे लेकर अनुपमा उन्हें कभी भी माफ नहीं करने की बात कहती है। अनुपमा कहती है कि मालती देवी को गुरुमा कहना गुरु और माँ दोनों का ही अपमान है। अनुपमा कहती है कि उसके पति अनुज कपाड़िया है और वो चाहे तो उसके साथ कुछ भी कर सकता है, लेकिन उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया क्योंकि मर्यादा मालती देवी ने छोड़ी है, उन्होंने नहीं। अनुपमा कहती है कि मेरे बच्चों की तरफ नज़र उठाकर भी देखने की कोशिश मत कीजिएगा, वरना वो हर लिहाज, हर मर्यादा को भूल जाएगी। फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।